Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल Quick Smart Tips में बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा हम Reet science की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें हम अपने केमिस्ट्री के सेक्शन को कंप्लीट कर रहे हैं। केमिस्ट्री का सेक्शन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, लेकिन बच्चों ने बोला कि मैम कुछ और टॉपिक हैं उनको भी करा दीजिए। तो आज की क्लास केमिस्ट्री के लिए लास्ट होने वाली है और इसके बाद हम अपना बायोलॉजी का सेक्शन जो है वो शुरू करेंगे। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे कि हरित गृह प्रभाव, Greenhous effect और global warming क्या है, Hydrocarbon बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी सामान्य जानकारी देखेंगे और साथ में हम नाइट्रोजन गैस और ये जो नाइट्रोजन का साइकिल होता है ये भी समझने वाले हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास आज आपकी रहने वाली है। देखिए गाइज, मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब हो रही है, गला बहुत ख़राब है, तो थोड़ी आवाज़ आपको भारी लग सकती है, लेकिन मैंने आज टारगेट बनाया ही था कि कुछ भी हो जाए आज मुझे वीडियो बनानी है, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत क्लोज़ है और अभी बायोलॉजी भी रह रही है, तो एटलीस्ट आज केमिस्ट्री कंप्लीट हो जाए ये। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Hydrocarbon क्या है। इसकी बेसिक लेवल पर जानकारी लेनी है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना है, क्योंकि क्लास 11th में हम पढ़ते हैं Hydrocarbon और इम्पोर्टेंट है, और मैं ऐसे समझा दूँगी ना कि आपको बिल्कुल मज़े में समझ में आ जाएगा ये, ठीक है। मैंने आपको यौगिक समझाया है, कंपाउंड समझाया है, क्या होता है ये हमने पहले अच्छे से पढ़ा है। क्या होते हैं कंपाउंड? जैसे एक एलिमेंट है कार्बन, तो उसने अपना एक कार्बन का एटम, और एक ऑक्सीजन है, उसने अपना ऑक्सीजन के दो एटम, तो ये दोनों एटम मिलके क्या बना दिए, कार्बन डाइऑक्साइड बना दिए। तो जब एक या एक से ज़्यादा, ये सॉरी दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट के जो एटम हैं, उनके जो परमाणु हैं, जब वो एक साथ आते हैं और एक, अ, क्या कहते हैं रिएक्शन के बाद क्या करते हैं, एक नया कंपाउंड बना देते हैं, वही क्या होता है आपका, अ, यौगिक होता है। वहाँ पर आपको एक नया कंपाउंड देखने को मिल जाता है, जहाँ पर एक या दो या दो से ज़्यादा जो एटम है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कार्बन का एक एटम और ऑक्सीजन के दो एटम, तो ये आपका यौगिक है, कंपाउंड है। अब Hydrocarbon क्या होता है? Hydrocarbon वो यौगिक हैं, वो कंपाउंड है जहाँ पर कार्बन और हाइड्रोजन के एटम आपको देखने को मिलते हैं, वो सिंपली आपके Hydrocarbon होते हैं। इतनी डेफिनेशन आपको याद रखनी है। चार ऑप्शन देके पूछ लेगा कि कौन सा Hydrocarbon नहीं है, तो याद रखेंगे Hydrocarbon वही फॉर्मूला देखना होगा जिसमें सिर्फ क्या होंगे, कार्बन और हाइड्रोजन के एटम होंगे, वही जिनमें कार्बोजन, कार्बन और हाइड्रोजन के एटम आपको देखने को मिलेंगे, वही कंपाउंड, वही यौगिक आपके क्या होते हैं, Hydrocarbon होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा भी है हाइड्रोजन और कार्बन के परमाणुओं का ये, हाइड्रोजन और कार्बन के एटम का ये Hydrocarbon जो कंपाउंड है, यौगिक है, ये बना हुआ होता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है, simplest example methane C H four, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो प्रोपेन है ये हमारे गैसेज में यूज़ होता है, जो गैस सिलेंडर वाला होता है। ब्यूटेन ये हमारी लाइटर में यूज़ होती है, जो सिगरेट वाला लाइटर होता है। तो ये जो Hydrocarbon है हमारी डेली लाइफ में इनका बहुत यूज़ होता है, ये हम कहीं कहीं बहुत सारी जगहों पर इनको यूज़ करते हैं। अब ये प्रोपेन क्या है, ब्यूटेन क्या है, इनका फॉर्मूला क्या है, यही सब हमें Hydrocarbon में बनाना सीखना है, ठीक है। जिसमें मीथेन सिंपलेस्ट है, ये मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है। और यहाँ पर ये जो कार्बन है ना, मीथेन में ये जो कार्बन है चार हाइड्रोजन के एटम के साथ सिंगल बॉन्ड यहाँ पर ये बनाता हुआ हमें दिखेगा। अब आप कहेंगे कि मैम ये बॉन्ड क्या है, ये बॉन्ड क्यों बना रहा है कार्बन? देखिए कार्बन क्या होता है, इसका एटॉमिक नंबर छः होता है। पहली शेल में दो होंगे और दूसरी शेल में चार होंगे। अभी जो दूसरी शेल में चार इलेक्ट्रॉन हैं, या तो ये आपको पता है मैंने अच्छे से समझा रखा है, पहले स्टेबल होना होता है और सेकंड शेल में स्टेबल होने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन होने ज़रूरी हैं। अब इसके पास चार इलेक्ट्रॉन हैं, या तो ये क्या करे चार इलेक्ट्रॉन ले ले, या फिर ये क्या करे चार इलेक्ट्रॉन दे दे। अब चार इलेक्ट्रॉन लेना या देना बहुत ही आसान नहीं है, ठीक है। जो सेंटर में न्यूक्लियस है वो इतनी आसानी से इन चारों को जाने नहीं देगा। चार इलेक्ट्रॉन समझ रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी लेवल चाहिए होगा उनको जाने के लिए, और इतनी एनर्जी लेवल बीच में न्यूक्लियस के पास या इतनी एनर्जी लेवल इन इलेक्ट्रॉन के पास नहीं है कि ये छोड़कर चले जाएँ। ऐसे इनके लिए चार इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करना भी आसान नहीं होता, जिसकी वजह से जो कार्बन है वो आपका क्या करता है, कोवैलेंसी करता है, आपके जो है शेयरिंग करता है। ये वाली बात आपको अच्छे से याद रखनी है। जैसे मीथेन है, मीथेन में कार्बन ने चार हाइड्रोजन के एटम के साथ क्या कर ली, शेयरिंग कर ली। अब देखिए ये पूरा फिल हो जाएगा कैसे, अब देखिए कार्बन और हाइड्रोजन का, ये हाइड्रोजन में एक एटम होता है, कार्बन का यहाँ पर एक, ठीक है। यहाँ पर कार्बन के लास्ट शेल में चार होते हैं, मैंने चारों फिल कर लिए और हाइड्रोजन का एक एक एटम आ गया, तो कुल मिलाकर ये भी पूरा चार हो गया। और हाइड्रोजन ने भी अपनी पेयरिंग कर ली दो दो के साथ, क्योंकि पहली शेल में कितने होने चाहिए, दो, और हाइड्रोजन पर होता कितना है, सिर्फ एक, क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक है तो उसके पास एक ही है। लेकिन अब इसने क्या करा, कार्बन के साथ शेयरिंग कर ली। कार्बन के चार एटम मैंने लगाए और हाइड्रोजन के एक एक एटम, तो कुल मिलाकर आठ एटम पूरे हो गए जो कार्बन को भी फिल कर रहे हैं, और हर पर्टिकुलर में दो दो एटम जो हो गए वो आपके हाइड्रोजन को भी फिल कर रहे हैं। इस तरह से ये क्या कर लेते हैं, शेयरिंग कर लेते हैं। अब देखिए जो चैन मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ, ये देखिए कार्बन में एक टेंडेंसी होती है कि वो अपने ही एटम के साथ बहुत लंबी चेन बना सकता है, और इसी में हमें पढ़ना है असाइक्लिक और एलिसाइक्लिक, जिसे हम या फिर साइक्लिक भी बोलते हैं। जब ये चैन सिंपल सीधी सीधी होगी तो वो आपकी एलिसाइक्लिक होगी या सॉरी असाइक्लिक होगी, जिसमें कोई साइकिल नहीं होता। एलिसाइक्लिक में प्रॉपर इस तरह से एक आपका साइकिल बनते हुए आपको दिखेगा, वो आपका एलिसाइकिल या फिर साइक्लिक होगा, ठीक है। ये हमें नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ ये देखना है थोड़ा सा डिटेल में, और इसमें खाली एक सिंपल सा एग्जाम्पल देखना है, वो हम अच्छे से समझ लेंगे। अब देखिए जो एलिसाइकल है, मतलब जिनमें साइकिल इस तरह से ना बन के जो चेन बनेगी कार्बन की, वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। जैसे अभी मैं आगे आपको दिखाऊंगी भी, या फिर मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। देखिए कुछ इस तरह से, ये देखिए यहाँ पर सीधी सीधी चेन देखने को मिलेगी। तो ये आपके क्या है, ये सब असाइक्लिक है, इनमें कोई चेन नहीं बन रही। लेकिन ये आपका एलिसाइक्लिक है या फिर साइक्लिक है बेंजीन, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से कार्बन की चेन बन गई, ठीक है।
पढ़ने क्या है हमें, यहाँ पर हमें असाइक्लिक को ही देखना है। ये जो असाइक्लिक होते हैं ये दो कैटेगरी में बट जाते हैं, एक होते हैं सैचुरेटेड और एक होते हैं आपके अनसैचुरेटेड। देखिए सैचुरेटेड के अंदर आता है आपका एल्केन, क्या आता है एल्केन, जिसके बाद में ए एन ई होगा, और अनसैचुरेटेड के अंदर आता है आपका क्या, एल्कीन, और एक और आता है एल्काइन, क्या आता है एल्काइन। अब इनको समझते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही सिंपल तरीके से समझेंगे। देखिए पहले सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड क्या है इसको समझ लेते हैं। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया पानी है, पानी में मैं चीनी डाल रही हूँ तो एक वक्त ऐसा आएगा कि मैं उसमें और शुगर चीनी ऐड नहीं कर सकती। तो जब उसमें और शुगर ऐड नहीं हो सकती तो वही कंडीशन क्या होगी, सैचुरेशन की कंडीशन। सेम यहाँ पर ऐसे होता है, जो कार्बन है उसमें फिर और हाइड्रोजन के जो बॉन्ड हैं वो अपना हाइड्रोजन का बॉन्ड और हाइड्रोजन के एटम के साथ नहीं बना सकता, वो पूरा फिल है, तो वो आपका सैचुरेटेड है। अनसैचुरेटेड में क्या है, और हाइड्रोजन के एटम जो है वहाँ पर आ सकती हैं, ठीक है। अब सैचुरेटेड में क्या आते हैं आपके एल्केन आते हैं, जैसे मीथेन, हम क्या पढ़ते हैं मैथ, और उसके बाद में क्या लगा होता है ए एन ई। सेम ऐसी मीथेन भी होता है, ई एन ई वाला भी होता है, और मिथाइन भी होता है, वाई एन ई वाला भी होता है। लेकिन जो M E T A N E, A N E वाला होगा, याद रखेंगे वो हमारा सैचुरेटेड Hydrocarbon होगा। और बाकी जो हमारे ईन, जिनके बाद में ई एन ई या फिर वाई एन ई लगा होगा, वो हमारे अनसैचुरेटेड होंगे। इनको अभी हम देखेंगे कि किस तरह से हम इनको बनाते हैं। तो सबसे पहले हम बनाना ही देखते हैं, उसके बाद क्या होगा हम सारी चीज़ों को अच्छे से समझेंगे। अब देखिए जैसे मुझे बनाना है क्या, ये जो मीथेन है, मीथेन मैंने बताया था आपको सिंपलेस्ट Hydrocarbon है जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर। अब ये फॉर्मूले बनते कैसे हैं ये आपको अच्छे से समझना होगा। देखिए यहाँ पर एक है मैथ, ये एच यहाँ पर मैथ है ना, ये क्या है मैथ, और ये ए एन ई अलग है। ये ए एन ई तो बता रहा है क्या, ये आपका सैचुरेटेड है, और सैचुरेटेड की पहचान ये होती है कि ये हमेशा सिंगल बॉन्ड बनाएंगे। क्या बनाएंगे, मतलब कार्बन का जो एटम है वो हमेशा दूसरे कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड ही बनाएगा, ठीक है। ये बात बिल्कुल अच्छे से याद रखनी है। यहाँ पर आपको सिंगल लाइन ही देखने को मिलती है किसमें, मेथेन में। लेकिन जो ई एन ई वाले होंगे, अनसैचुरेटेड वाले जो होंगे, उसमें ई एन ई वालों में आपको डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा, और जो वाई एन ई हैं उनमें आपको तीन बॉन्ड देखने को मिलेंगे कार्बन कार्बन के बीच में। तो ये पहचान होगी। अब देखिए इनको फॉर्मूला कैसे बनते हैं इनके, वो हम समझ लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं एल्केन की बात करूं, मतलब जिनके बाद में ए एन ई होता है वो होंगे एल्केन, मतलब इनका सिंगल बॉन्ड होगा, ठीक है। जैसे अब कार्बन का अगर एक एटम है, ठीक है, कार्बन का अगर एक एटम है तो वो होगा प्रीफिक्स उसका मैथ। कार्बन के अगर दो एटम है तो वो होगा एथ। कार्बन के अगर तीन एटम है तो वो होगा प्रॉप। कार्बन के चार एटम है तो वो होगा ब्यूट। पाँच होंगे तो पेंट, छः होंगे तो हेक्स, सात होंगे तो हेप्ट, और आठ होंगे तो ऑक्ट, नौ होंगे तो नॉन, टेन होंगे तो डेक, ठीक है। तो याद रखेंगे जैसे मीथेन है, मीथेन में कार्बन का एक एटम है तो मैंने उससे पहले क्या लगाया, प्रीफिक्स मैथ लगाया, ठीक है।
अब अगर मैं ईथेन की बात करूँगी, ईथेन तो इसमें इथ मतलब कार्बन के दो एटम है सी टू। अब ये बाद में ए एन ई के साथ मतलब सिंगल बॉन्ड इनमें चल रहा होगा। तो समझ में आया मैथ मतलब यहाँ पर कार्बन का एक एटम है। अगर प्रीफिक्स एथ लगा हुआ है तो आप समझ जाएँगे उसमें कार्बन के दो एटम हैं। अगर प्रॉप लगा हुआ है तो आप समझ जाएँगे कार्बन के मतलब सी थ्री फॉर्मूला होगा, जैसे यहाँ पर लिखा भी है सी थ्री। अगर ब्यूट की बात हो रही है तो कार्बन के चार, अगर सी फाइव लिखा है तो आप समझ जाएँगे फॉर्मूला पेंट ही होगा, है ना, क्योंकि उसमें पाँच कार्बन है। समझ में आया? ऐसी अगर कार्बन के छः हैं तो वो हेक्स, कार्बन के सात हैं तो वो हेप्ट। अब इनका फॉर्मूला कैसे और आगे का ये आप देख रहे होंगे हाइड्रोजन कैसे फिल हो रहे हैं, इनको कैसे फिल करते हैं। जो एल्केन होता है उसमें फॉर्मूला क्या होता है, सी एन, एन वही होगा जितने number of carbon, H two N plus two. ये फॉर्मूला आपको याद ही रखना पड़ेगा किसके लिए, ये फॉर्मूला होता है एल्केन के लिए, जिसके बाद में ए एन ई होगा। जैसे मीथेन था, मीथेन में कार्बन का एक एटम था तो सी वन एच। अब देखिए टू, एन की वैल्यू यहाँ पर क्या है वन प्लस टू, तो यहाँ पर टू प्लस टू कितना हो जाएगा फोर। तो देखिए बाद में फाइनल फार्मूला मीथेन का क्या बन गया सी एच फोर। अब देखिए इथेन के लिए हम बनाते हैं, क्या मैं किसके लिए फार्मूला बना रही हूँ, इथेन के लिए। अब मुझे ये तो पता चल गया एथ का मतलब इसमें कार्बन कितने हैं दो, तो यहाँ पर तो सी टू हो गया। अब यहाँ पर फॉर्मूला कैसे बनाया था, एच के बाद क्या बताया था टू एन प्लस टू, तो हम इसमें जोड़ देंगे टू, एन की वैल्यू कितनी है two plus two, two two जा फोर, फोर प्लस टू सिक्स, तो फॉर्मूला क्या बन गया C two H six. Same ऐसे ही अगर मुझे प्रोपेन, किसका फॉर्मूला बनाना है, प्रोपेन का फॉर्मूला बनाना है, प्रॉप माने क्या होगा कार्बन के तीन एटम, तो एन की वैल्यू कितनी होगी तीन, और आगे हाइड्रोजन के निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा फॉर्मूला वही टू एन प्लस टू वाला, तो टू एन की वैल्यू कितनी है तीन इस बार, और प्लस टू, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स प्लस टू कितना हो गया एट। तो देखिए आप प्रोपेन का फॉर्मूला क्या बन गया सी थ्री एच एट। इस तरह से अगर एग्जाम में पूछ भी ले कि बताइए ये क्या है, तो कार्बन का आठ है तो आप समझ जाना आंसर में जो ऑक्ट ऑप्शन होगा वहाँ पर जो प्रीफिक्स होगा वो ऑक्ट होना चाहिए, है ना। और यहाँ पर आप बॉन्डिंग फॉर्मूले में फिट करके देख लेंगे, अगर कार्बन के आठ हैं तो देखिए टू एन प्लस टू होगा, तो एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा और सिक्सटीन प्लस टू करेंगे तो एटीन होगा। इसका मतलब ये क्या है, ये आपका ऑक्टेन है। क्या है, ऑक्टेन। इस तरह से ए एन ई, समझ में आया। अब जैसे ईन है सपोज, अब आ गए कौन से आपके एल्कीन वाले। अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे जिसके अब बाद में क्या लगा होगा सफिक्स ए एन ई, लेकिन अगर अब ई एन ई लगा हो तो उस केस में कार्बन के यहाँ पर जो फॉर्मूला बनेगा वो याद रखेंगे। पहली बात तो वहाँ पर आपको बॉन्डिंग किसकी मिलेगी, दो, दो कार्बन की बॉन्डिंग आपको डबल बॉन्ड वहाँ पर एक बार आपको देखने को मिलेगा। और वहाँ पर फॉर्मूला हो जाता है सी एन आपका हो जाता है एच टू एन सिंपल, ये फॉर्मूला हो जाता है C N H two N. और एल्काइन के केस में अभी ये लिखा हुआ भी है तो वहाँ से आप जब नोट्स बना रहे हो तो उसको लिख लीजिएगा, ये समझाने का काम मैंने एक बार में कर दिया है।
अगर बाद में वाई एन ई लगा है, एल्काइन है, तो उस केस में फॉर्मूला क्या होता है, H two N minus two. तो तीन फॉर्मूले होते हैं ये एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के लिए। और ये मैंने प्रीफिक्स बता दिए सबके। कार्बन का एक तो मैथ, दो तो एथ, तीन तो प्रॉप, चार तो ब्यूट, पाँच तो पेंट, हेक्स, इस तरह से ये पूरा फॉर्म बनता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना है, बेसिक लेवल पर आपको अच्छे से समझ में आ भी रहा होगा। सैचुरेटेड में सिर्फ आपका क्या आता है, आप तो ये याद रखिए डेफिनेशन बहुत ज़्यादा नहीं जानी है। इसके अंदर एल्केन आते हैं, कौन से आते हैं, एल्केन वाले आते हैं, जैसे मेथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। इनके बाद में ए एन ई लगा होगा तो आप समझ जाएंगे वो सैचुरेटेड Hydrocarbon है। और इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पर लिखा भी है C N H two N plus two. इस तरह से फॉर्मूला यूज़ करके हम इसको बना देते हैं। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ये लिखी है कि इसमें जो कार्बन हाइड्रोजन के एटम है वो हमेशा हेल्ड टुगेदर होंगे, किससे, सिंगल बॉन्ड से। ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर आप देखेंगे इन चारों में सिंगल बॉन्ड बन रहा है और इनके बाद में आप देखेंगे सब में A N E, A N E लगा हुआ है, तो ये सिंगल बॉन्ड बना रहे हैं। और जब भी सिंगल बॉन्ड बना रहे होंगे तो उनके बाद में हमेशा ए एन ही होगा और वो सैचुरेटेड Hydrocarbon होंगे। ये आपको याद रखना है, जैसे मीथेन, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। समझ में आ गया। उसके बाद दूसरे होते हैं अनसैचुरेटेड, और इसमें मैंने आपको दो बताए थे, एक तो डबल बॉन्ड वाले जो क्या होते हैं आपके एल्कीन, और ट्रिपल बॉन्ड वाले जो आपके क्या होते हैं एल्काइन होते हैं। ये जो एल्कीन होता है इसके लिए तो फॉर्मूला क्या होता है C N H two N बताया था। और ये जो एल्काइन होते हैं वाई एन ई वाले, इनके लिए फॉर्मूला क्या होता है C N H two N minus two. इस तरह से ये फॉर्मूले होते हैं। जैसे यहाँ पर इन्होंने लिखा इथीन। अब एग्जाम में आपसे पूछा उसने कि मुझे इथीन का फॉर्मूला बताओ, तो आपको ये तो पता है कि एथ क्या होता है, मैथ एथ, एथ मतलब कार्बन के दो एटम, ठीक है। बाद में ई एन ई लगा है तो हमें ई एन ई मतलब ये क्या है, अनसैचुरेटेड Hydrocarbon, यहाँ पर डबल बॉन्ड बन रहा होगा, है ना, ई एन ई में डबल बॉन्ड बनता है। बाद में फॉर्मूले के क्या बताया था, एच टू एन, सिंपल क्या होता है एच टू एन, और एन यहाँ पर क्या होता है जितनी कार्बन के एटम है, तो टू टू जा फोर हो जाएगा, तो सी टू एच फोर जो है वो हमारा इथीन का फॉर्मूला हो जाएगा। तो इस तरह से ये फॉर्मूले बनाने हैं। सेम ऐसे ही अगर वो पूछता आपसे ब्यूटाइन का फॉर्मूला बताओ, ठीक है, वाई एन ई लगा है, ब्यूटाइन का फॉर्मूला बताओ क्या होगा, ब्यूट माने कार्बन के चार एटम है ना, सी फोर हो गया, और एच के लिए ब्यूटाइन वाई एन ई के केस में क्या करते हैं टू एन माइनस टू करते हैं, तो एन की वैल्यू कितनी है, कार्बन के चार एटम है, तो टू इंटू फोर मतलब एट, एट माइनस टू करेंगे तो six, C four H six जो है हमारा ब्यूटाइन का फॉर्मूला हो जाएगा। सेम ऐसे ही अगर आपसे पूछे प्रोपेन का फॉर्मूला क्या है, सिंपल है, अब तो आप बता देंगे प्रोपेन, अच्छा ये तो सैचुरेटेड वाला है, प्रॉप माने तीन, कार्बन के तीन, और प्रोपेन के केस में इसमें क्या फॉर्मूला बताया है टू एन प्लस टू, सबसे पहला वाला फॉर्मूला, एन की वैल्यू वही जितने कार्बन है, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स प्लस टू एट, तो सी थ्री एच एट ये किसका फॉर्मूला हो गया, ये आपका प्रोपेन का फॉर्मूला हो गया। इस तरह से आप फॉर्मूला बनाते हैं।
जो साइक्लिक है है ना? यहाँ पर देखिए जो लिखा था ये डायग्राम एलिसाइक्लिक या फिर साइक्लिक, इसमें आपको सिर्फ एक ही देखना है, एरोमेटिक Hydrocarbon कौन से होते हैं, सिर्फ बेंजीन को ही याद रखना है। एरोमेटिक Hydrocarbon वो होंगे जिसमें कार्बन का पहले डबल बॉन्ड बनेगा, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड। तो इस तरह की जब चेन बन रही होगी, पहले सिंगल फिर डबल, पहले सिंगल फिर डबल, पहले सिंगल फिर डबल, तो ये आपके क्या होते हैं, ये एरोमेटिक Hydrocarbon होते हैं। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है क्या, बेंजीन। और बेंजीन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है, ये बिल्कुल याद रखना है। देखिए यहाँ पर कार्बन के भी छः एटम है और हाइड्रोजन के देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये सी सिक्स एच सिक्स। अब देखिए इन्होंने बॉन्डिंग कैसे करी, जैसे सी यहाँ पर था, डबल बॉन्ड बनाया तो सी के दो तो कंप्लीट हो गए, सी को अभी दो और कंप्लीट करने हैं, एक यहाँ पर कर लिया, एक यहाँ पर, तो ये देखिए सी के तो चार हो गए, एक ये दो यहाँ पर हो गए चार, दो ये हो गए दो और एक ये तीन और एक आगे इधर कर लेगा तो ये चार हो गए, जैसे यहाँ पर देखेंगे आप, है ना। तो ये बॉन्डिंग फिलिंग करनी आपको आनी चाहिए, बहुत ज़्यादा डिटेल में मत जाइए, ठीक है, फिलिंग नहीं भी आएगी तो भी चल जाएगा। बेसिक लेवल पर क्या होता है ये अच्छे से आपको समझ में आ ही रहा होगा। देखिए यहाँ पर एक बेसिक लेवल पर समझ ले तो देखिए कार्बन अभी चार से ही फिल है, एक यहाँ पर दो तीन और एक नीचे चार, पाँच मत कर देना, ठीक है, ऐसा नहीं है कि कभी पाँच बना दो। कार्बन हमेशा कितने लाइनें होंगी उसमें हमेशा चार होंगी, चाहे वो डबल बॉन्ड बना रहा है तो कुछ इस तरह से दो तीन चार। और हाइड्रोजन हमेशा याद रखिए, हाइड्रोजन के साथ कभी भी कार्बन हाइड्रोजन में डबल बॉन्ड मत दिखा दीजिएगा, क्योंकि हाइड्रोजन में सिर्फ एक ही एटम होता है तो वहाँ पर डबल बॉन्ड नहीं होगा, फिर वो गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर डायग्राम से और प्रॉपर अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। जैसे मीथेन मुझे बनाना है, एग्जाम में इस तरह से आ गया, बताइए कौन सा इसका आंसर है। तो मीथेन तो सिंपल है, सी के साथ आपके चार कार्बन के एटम जो हैं वो ऐसे जुड़ गए। अब मुझे इथेन बनाना है तो कार्बन दो है, एन है, है ना, तो सिंगल बॉन्ड वाले ही हैं। फिर यहाँ पर चार चार जोड़ देंगे, ये देखिए इस तरह से, ये इस तरह से हाइड्रोजन के साथ जुड़ के फिल हो गए, ठीक है। चार चार देखिए इनके पूरे हो गए, हाइड्रोजन का अपना एक एक पूरा हो गया। ये इथेन का बना दिया, ये प्रोपेन का बना दिया, ये यहाँ पर ब्यूटेन का बना दिया। अब देखिए इन्होंने ये तीनों एक साथ में समझा दिए, इथेन, इथीन और इथाइन, ठीक है, इथेन, इथीन और इथाइन तीनों, ये सैचुरेटेड, ये दोनों अनसैचुरेटेड। इथीन बाद में ई एन ई लगा हुआ है तो देखिए कार्बन ने डबल बॉन्ड बनाया, सारे कार्बन के नहीं, एक कार्बन का एटम वहां पर आपको ज़रूर दो मिलके डबल बॉन्ड दिख रहे होंगे तो आप समझ जाएंगे वो आपका इथीन होगा। इथाइन मतलब कार्बन कार्बन में एक, एक जो कार्बन कार्बन का बॉन्ड होगा वो ज़रूर पक्का तीन बना रहा होगा, ट्रिपल बॉन्ड बना रहा होगा, तो वो आपका इथाइन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फिलिंग कैसे करी है आपकी इथीन की।
सपोज़ मुझे इथीन की फिलिंग करनी है तो ये तो फॉर्मूला तो मुझे पता चल गया सी टू एच फोर मैं निकाल भी लूँगी। क्या होता है? सी एन टू की पावर, सॉरी ये होता है क्या? C N H two N. इससे मैंने फॉर्मूले से बना लिया, मेरा इथीन का फॉर्मूला क्या बन गया? सी फोर एच फोर। अब मुझे इसकी फिलिंग करनी है, वो मैं कैसे करूँगी? देखिए कार्बन के दो एटम बना लिए, फोर बनाने हैं तो डबल बॉन्ड मुझे दिखाना होगा, चार बनाने हैं। अब मुझे हाइड्रोजन मुझे पता है चार एटम जोड़ने हैं, तो ये कि दो तो कार्बन फिल हो गए, कार्बन को दो और फिल कराना है, एक यहाँ से एच जोड़ दो और एक यहाँ पर एच जोड़ दो, क्या कहीं पे भी जोड़ दो, ठीक है। सेम ऐसी दो ये हो गए, एक यहाँ पर जोड़ दिया, एक यहाँ पर जोड़ दिया, तो हो गए ना पूरे पूरे फिल, एक दो तीन चार और हाइड्रोजन का भी एक एक, एक दो तीन चार और हाइड्रोजन का भी एक एक, है नहीं। सेम मैंने इन्होंने किसका बना दिया, इथाइन का बता दिया। कार्बन ने तीन बॉन्ड बना लिए, तो अब कार्बन ऑलरेडी तीन है, तो हाइड्रोजन बस एक ही जगह खाली है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन का एक आ गया। यहाँ पर भी बस अब एक ही जगह खाली क्योंकि तीन तो पहले से भरे हुए हैं, तो यहाँ पर भी हाइड्रोजन का एक आ गया। तो इस तरह से ये आपका इथाइन का फॉर्मूला बन गया। और बेंजीन का आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। साइक्लिक में आपको एक ही याद रखना है बेंजीन, और इसका स्ट्रक्चर आप याद रखिएगा, एक बार डबल, एक बार सिंगल, एक बार डबल, एक बार सिंगल, तो ये आपका बेंजीन होता है, ठीक है। तो ये पूरा था आपका Hydrocarbon. यहाँ पर कैसे फॉर्मूले बनाते हैं ये मैंने आपको अच्छे से सिखा दिया इस तरह से, है ना, कैसे प्रीफिक्स होते हैं और कैसे फिर बाद में ये हाइड्रोजन की किस तरह से बॉन्डिंग होती है, इथेन क्या है, मीथेन क्या है, ये सब आप इनके फॉर्मूले बना सकते हैं, है ना, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के बेसिस पर। तो पूरा ये क्लियर हो गया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम देखेंगे Greenhous effect और global warming क्या होता है। सिंपल सा सिर्फ समझना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। सपोज ये अर्थ है, ये सन है, तो सन की रेज क्या होता है भैया, अर्थ पर आती हैं, है ना, और अर्थ पर आती हैं, ये तो आपने पहले भी पढ़ा होगा, कुछ रेज खतरनाक होती हैं तो वो टकराकर अर्थ से वापस चली जाती हैं, ठीक है। लेकिन कुछ रेज जो होता है वो अर्थ के अंदर आती हैं और अर्थ को गर्म करती हैं बढ़िया सा, और अर्थ भी अपना रिलैक्स फील करती है। लेकिन अगर सारी जो रेज आ गई हैं, जो वापस चली गई, हमें अब उनसे मतलब नहीं है, वो तो खतरनाक रेज थी वापस चली गई, अच्छी रेज क्या हुआ सारी अंदर आ गई। तो अगर इनको कोई रोकने वाला नहीं होगा, धूप लेने के बाद जैसे सूरज चला जाएगा तो ये सारी रेज फिर से वापस चली जाएंगी, है ना। और अगर सारी रेज वापस एज it is चली गई तो ऐसा हो जाएगा फिर अर्थ पर कि दिन में तो बहुत गर्मी और रात में बहुत ठंड हो जाएगी और फिर वहाँ पर लाइफ पॉसिबल नहीं होगी। तो इसका मतलब हमें इन रेज को जाने से रोकना होगा, और इन रेज को जाने से कौन रोकता है, जो सन की रेज आती है, एक लेयर होती है जिसे हम बोलते हैं Greenhouse effect. Greenhouse gases होती हैं जो एक लेयर बना लेती हैं, और वो लेयर क्या करती हैं, जब अर्थ से कुछ रेज वापस जा रही होती हैं बाद में, है ना, तो वो उनको रोक लेती हैं, और रोकने के बाद क्या करती हैं, वो अर्थ को गर्म करती रहती हैं बाद में, जिससे क्या होता है रात के समय भी एक अर्थ पर अच्छा खासा टेम्परेचर बना रहता है, बहुत ज़्यादा ठंड नहीं होती। और यही क्या है, यही आपका Greenhous effect है। और ये जो सारी गैसेज एक इस तरह से पूरा एक एनवायरनमेंट बना लेती हैं कि जिससे ये गैसेस को रोकें। तो जो गैसेस मिलकर ये सब Greenhous effect बना रही हैं वही आपकी ग्रीन हाउस गैसेस हो जाती हैं। और इन ग्रीन हाउस गैसेस में आपकी कौन-कौन सी गैसेस आती हैं, मुख्यतम तीन गैसेस का मुख्यतम नाम पता होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, मीथेन फिर से आ गया आपका सी एच फोर, अब तो याद रहेगा मीथेन, और एक हो गया आपका nitrous oxide N two O. तो ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, याद रखेंगे। ये तीनों की तीनों ग्रीन हाउस गैसेज हैं। वाटर वेपर भी होती है, मुख्यतम क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड। बाकी ओजोन भी और कुछ आर्टिफिशियल केमिकल क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी आ जाता है, बट आप उसको ज़्यादा ध्यान मत रखेंगे। तीन इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और आपका नाइट्रस ऑक्साइड। ये तीनों मुख्यतम क्या है, Greenhous effect gases हैं, जिनका क्या क्या होता है, जो पृथ्वी से गर्मी वापस, जो पृथ्वी से सॉरी रेज वापस जानी है, ये उनको रोक लेती हैं और क्या करती हैं, पृथ्वी को फिर से गर्म कर देती हैं, जिससे पृथ्वी पर एक सामान्य जो ताप है वो हमेशा बना रहता है। और ये बहुत ज़रूरी है, अगर ग्रीन हाउस गैसेस नहीं होंगी तो हमारी पृथ्वी जो है उस पर लाइफ पॉसिबल नहीं है। तो थोड़ा सा डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Greenhouse effect is a natural process है ये, that warms the earth surface, जो पृथ्वी को वार्म करता है। When the sun energy reaches the earth atmosphere, some of it's reflected back to the space. कुछ तो वापस चली जाती हैं वायुमंडल में, लेकिन कुछ जो होती हैं rest is absorbed and re radiated by greenhouse gases. मतलब कुछ रेस को तो अर्थ ने एब्जॉर्ब कर लिया, लेकिन जब वो वापस जाएंगे, क्योंकि सन तो खत्म हो जाएगा तो उनको वापस जाना होगा, लेकिन वो रुक जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको रोक लेगा कौन, री री रेडिएट कर देगा उनको रोकने के बाद कौन, Greenhous effect. समझ में आया? ये याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ग्रीन हाउस गैसेस के नाम पता होने चाहिए। ये क्वेश्चन कॉमनली ही बनता है कि कौन सी निम्नलिखित में से ग्रीन हाउस गैस है या कौन सी नहीं है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और अगर ग्रीन हाउस गैसेस नहीं होंगी या फिर Greenhous effect नहीं होगा तो आपकी अर्थ पर लाइफ जो है वो पॉसिबल नहीं है। अब Greenhous effect आपको समझ में आ गया कैसे ये कनेक्शन बनाता है global warming के साथ। आइए अब हम उसको भी समझ लेते हैं। देखिए होता क्या है, जब ग्रीन हाउस गैसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे एनवायरनमेंट, अगर कार्बन, जैसे अब होता है पॉल्यूशन बढ़ता जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बहुत बढ़ती जा रही है, मीथेन गैस बढ़ती जा रही है, नाइट्रस ऑक्साइड जो है, ये जो गैसेज हैं, वाटर वेपर ये सब हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये सारी गैसेज मिलकर क्या करती हैं, जब ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में बढ़ जाएंगी तो ये क्या करेंगी, बहुत ज़्यादा अर्थ की जो टकराने के बाद जो रेज वापस जानी है उनको बहुत ज़्यादा अमाउंट में रोकने लगेंगी। और जब ये उनको बहुत ज़्यादा रोकने लगेंगी तो उससे क्या हो जाएगा, पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाएगी। जैसा कि अब हो रहा है कि दिन ब दिन गर्मी जो है वो बढ़ती जा रही है। पीछे रीज़न ये है कि जो Greenhous effect की गैसेज हैं, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, ये बढ़ती जा रही हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि एक लिमिट है कि सिर्फ उतनी ही रेस को इनको एब्जॉर्ब करना है, लेकिन ये अब ये ज़्यादा रेस को वापस रोक पा रही हैं, जिससे क्या है पृथ्वी गर्म होती जा रही है और यही होती है आपकी global warming. ठीक है, तो Greenhous effect और global warming क्या है समझ में आ गया। यहाँ पर कुछ और लिखा है कि किस तरह से ग्रीन हाउस जो है इफेक्ट है वो चेंज होता जा रहा है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ जैसे हम बर्न कर रहे हैं आपके फॉसल फॉसल फ्यूल जो जीवाश्म ईंधन है हम उनको जला रहे हैं, है ना, लैंड को क्लीन कर रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है ग्रीन हाउस गैसेज जो हैं वो एनवायरनमेंट में हमारे वातावरण में बढ़ती जा रही हैं और जिसकी वजह से क्या कर रही हैं, अब ये एक्स्ट्रा हीट को टैप कर रही हैं, ये अतिरिक्त गर्मी को रोक रही हैं, जिससे क्या हो रहा है पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है। और यही जो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, ये जो गैसेज हैं जो एब्जॉर्ब कर रही हैं एनर्जी को ज़्यादा अमाउंट में, यही क्या क्रिएट कर रही हैं, वैश्विक तापन, global warming. तो global warming क्या है, gradual increase in the earth temperature generally due to the Greenhouse effect caused by increasing level of carbon dioxide, CFC and other pollutant. तो समझ में आ गया। यहाँ पर डेफिनेशन से कोई ज़्यादा ध्यान नहीं रखना है, सिंपल आपको समझ में आनी चाहिए चीज़ें। Greenhous effect समझ में आ गया, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जब वो ज़्यादा अमाउंट में ग्रीन हाउस गैसेज हो जाएंगे तो वो टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगी, क्योंकि वो ज़्यादा अमाउंट में गैसेज रेज को रोकने लगेंगी और जिससे क्या होगा, global warming जो है वो कॉज हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद लास्ट में अब हम समझेंगे नाइट्रोजन और नाइट्रोजन का साइकिल। देखिए नाइट्रोजन हमारे एनवायरनमेंट में अबेंडेंट अमाउंट में है, 78% अप्रॉक्स हमारे एटमॉस्फेयर में क्या है, नाइट्रोजन गैस है, एन टू गैस है। ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लांट्स के लिए, हमारे लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती है अमीनो एसिड बनाने में, प्रोटीन बनाने में और इवन हमारा डीएनए बनाने में। प्लांट्स को जो अमीनो एसिड और प्रोटीन मिलते हैं उनमें जो नाइट्रोजन है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। It is also needed by, uh, to make chlorophyll in plant, है ना, which is used in photosynthesis to make their food. तो जो फोटोसिंथेसिस है उसमें भी प्लांटों को नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है। अभी नाइट्रोजन आएगी कैसे, देखिए हवा में नाइट्रोजन है 78%, हम नाइट्रोजन लेते हैं, एज it is use करते हैं, एज it is जितनी नाइट्रोजन है उसको बाहर निकाल देते हैं। नाइट्रोजन जो है वो एनवायरनमेंट में मेंटेन रहनी है, हमेशा 78% ही रहेगी, तो जितनी लेंगे उतनी हमें वापस भी देनी है। अब प्लांट, प्लांट जो हवा में नाइट्रोजन है ना उसको एज it is नहीं ले सकते, उनको वो चाहिए किसमें, सॉइल के फॉर्म, मतलब उनको वो हवा से नहीं ले सकते। हवा से सिर्फ वो कार्बन डाइऑक्साइड और अपना क्या कहते हैं धूप को लेते हैं और उससे फोटोसिंथेसिस करते हैं। तो अब ये नाइट्रोजन कहाँ से लेंगे, तो कुछ बैक्टीरिया होते हैं सॉइल के अंदर जो क्या कर देते हैं, हवा की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, जिसे हम nitrogen fixation बोलते हैं, जिसमें जो हवा की नाइट्रोजन है वो इन कीड़ों के, इन बैक्टीरिया के माध्यम से किसमें कन्वर्ट हो जाती है, वो आपकी नाइट-, नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाती है और जिसके बाद वो सॉइल में चली जाती है और सॉइल से उसको प्लांट जो है वो कंज्यूम कर लेते हैं। तो ये पूरा एक साइकिल हमें पढ़ना होगा जो कि आपका क्या कहलाएगा, नाइट्रोजन साइकिल कहलाएगा। Nitrogen is transform from one chemical to another. The transformation That nitrogen undergoes as it move between the atmosphere the land and living things make the nitrogen cycle. ये पूरा पूरी थ्योरेटिकल है, इसको ज़्यादा नहीं देखना है। सिंपल नाइट्रोजन साइकिल क्या है कि जिसको भी नाइट्रोजन की ज़रूरत है और अगर वो डायरेक्ट नाइट्रोजन को नहीं ले पा रहा है तो वो नाइट्रोजन को एक केमिकल फॉर्म से दूसरी केमिकल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा। जैसे हवा की नाइट्रोजन जो है वो सॉइल में चली गई बैक्टीरिया के माध्यम से, तो वही जो कन्वर्जन हो रहा है नाइट्रोजन का दूसरे कंपाउंड में, है ना, वही क्या है आपका नाइट्रोजन साइकिल है, नाइट्रोजन का चक्र है। पूरा ये चक्र है, यहाँ पर देखिए इसको समझते हैं। ये एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन है। अब इस नाइट्रोजन को फिक्स करेंगे कौन, बैक्टीरिया या फिर ब्लू ग्रीन एल्गी, नीले हरे शैवाल आपकी एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को। अब ये जो बैक्टीरिया है इस नाइट्रोजन को टर्न कर देंगे किसमें, नाइट्रस कंपाउंड में, ठीक है। और ये जो नाइट्रस कंपाउंड होंगे ये हमारे चले जाएँगे किसमें, सॉइल में, ठीक है। और इस तरह से सॉइल के अंदर क्या आ जाएगी, नाइट्रोजन आ जाएगी। अब ये नाइट्रोजन इन्होंने एनवायरनमेंट से ले तो ली, लेकिन अब इसको वापस भी करना होगा, तो ये सॉइल से वापस कैसे जाएगी? सेम ऐसे ही कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो सॉइल की नाइट्रोजन को फिर से किसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं, फिर से उसको गैस फॉर्म में बना देते हैं और वो फिर से एटमॉस्फेयर में चली जाती है। बाकी कुछ नाइट्रोजन जो है प्लांट, जैसे प्लांट जो होते हैं वो पेड़ों को, पौधों को खाते हैं, तो जब वो पौधों को खाते हैं तो उनमें, उनके अंदर भी नाइट्रोजन चली जाती है। प्लांट है उनके अंदर, उनको खाया एनिमल ने तो उनके अंदर भी नाइट्रोजन चली गई, और वो एनिमल जब बहुत समय बाद मर जाते हैं तो वो जो डेथ होने के बाद फिर से सॉइल के अंदर आ जाते हैं, और सॉइल के अंदर कुछ बैक्टीरिया होंगे जो डेड डिकेइंग बैक्टीरिया होते हैं, जो क्या करते हैं सड़े गले भोजन को फिर से गैस में, उनके अंदर की जो नाइट्रोजन है जो सॉइल में मिक्स हो गई है, फिर से वहाँ से उस नाइट्रोजन को गैस में कन्वर्ट कर देंगे। तो इस तरह से ये पूरा प्रोसेस चलता रहता है। पहले नाइट्रोजन का फिक्सेशन हुआ, राइजोबियम बैक्टीरिया, कौन सा बैक्टीरिया होता है, राइजोबियम बैक्टीरिया होता है जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करेगा, वो नाइट्रोजन आपके सॉइल में आ जाएगी। वो सॉइल से क्या हो जाएगा, फिर आपके प्लांट जो हैं वो एनिमल खाएँगे उसको, फिर एनिमल मर जाएँगे तो वो फिर से सॉइल में आ जाएगी। अब वो जो सड़े गले जम्स हैं एनिमल के जो खा रहे हैं बैक्टीरिया, वो क्या करेंगे, जो नाइट्रोजन है उसको फिर से गैस में कन्वर्ट करके फिर से एटमॉस्फेयर में बना पहुंचा देंगे। तो इस तरह से पूरी आपकी नाइट्रोजन जो है वो चलती रहती है, इसका एक पूरा साइक्लिक होता है। सेम ऐसी लाइटनिंग, जब आपकी बिजली कड़कती है तो उसमें भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है, तो वहाँ से भी जो नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन के कंपाउंड में बदल जाती है, वो सॉइल में आ जाती है। और इस तरह से पूरा एक प्रोसेस अपना प्लांट उसको लेंगे, फिर एनिमल उसको खा लेंगे प्लांट को, फिर वो एनिमल जब मर जाएँगे तो वो फिर से सॉइल में आ जाएँगे, फिर से कुछ बैक्टीरिया उसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे, फिर से उसको गैस में कन्वर्ट कर देंगे उस नाइट्रोजन को, ठीक है। The conversion of atmospheric nitrogen to nitro nitrous compound, ये जो नाइट्रोजन का नाइट्रस कंपाउंड में जो कन्वर्जन हो रहा है यही आपका nitrogen fixation है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण बोलते हैं।
बेसिकली कौन सा बैक्टीरिया आपको याद रखना है, राइजोबियम बैक्टीरिया जो होता है, जो छोटे छोटे फलीदार फूल फूल होते, जो सॉरी छोटे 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 फलीदार जो पौधे होते हैं उनकी जड़ों में ये रहता है। Root nodules of legume plant, कहाँ मिलता है ये rhizobium bacteria? Root nodules of legume plant में, वहाँ पर ये नाइट्रोजन को फिक्स करता है एटमॉस्फेयर में से, और यही आपका नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है। Micro organism in the soil convert atmospheric nitrogen to ammonium, ammonium compound. किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? ये अमोनियम के कंपाउंड में, एन एच फोर अमोनियम के कंपाउंड में इसको कन्वर्ट कर देते हैं, जिससे क्या होता है, सर्वाइवल जो है वो प्लांट और एनिमल में बना रहता है। ठीक है, ब्लू ग्रीन एल्गी भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है नाइट्रोजन को फिक्स करने में। ठीक है, ये प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, क्लोरोफिल, बहुत सारे विटामिन जो हैं वो बन पाते हैं प्लांट में या अदर ऑर्गेनिज्म में, किसकी वजह से? इसी नाइट्रोजन के स्थिरीकरण की वजह से। तो ये पूरा यहाँ पर आगे भी यही सब चीज़ें लिखी है कि जब प्लांट और एनिमल बैक्टीरिया, ये जब जब प्लांट मर जाते हैं तो कुछ बैक्टीरिया और फंगाई क्या होते हैं जो सॉइल के अंदर होते हैं, वो इस नाइट्रो नाइट्रस वेस्ट को फिर से किसमें बदल देते हैं, फिर से वो क्या कर देंगे, उसको नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट कर देंगे और वो फिर से आपकी एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। और, और इस तरह से पूरा जो नाइट्रोजन का साइकिल है वो आपका बना रहता है। तो ये पूरा चैप्टर था इस तरह से। हो सकता है आज थोड़ा सा मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब हो रही है तो थोड़ा सा समझने में वो हो गया हो, लेकिन मैंने पूरी कोशिश करी है कि अच्छे से आपको समझ में आ जाए। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ उसको लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you very much.